BigScreen में आपका स्वागत है। टीवी सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा एक ऐसा शो है, काफ़ी लंबे समय से लोगों का मनोरंजन करता आ रहा है। इस शो के हर किरदार से लोगों को खास जुड़ाव है। अगर आप भी इस शो के हाई फाई फैन हैं तो आपको ये बात पता होगी कि रीटा रिपोर्टर ने हाल ही में दूसरी बार शादी कर ली है और इस शादी में पूरी tapu sena पहुंची थी, लेकिन इस गैंग के अहम मेंबर यानी टप्पू ने शादी में शिरकत नहीं की। टप्पू का अता पता नहीं रहा। रीटा रिपोर्टर की शादी में तारक मेहता का उल्टा चश्मा की स्टार कास्ट पहुंची थी, लेकिन इस शादी में टप्पू और babita ji नदारद दिखे। रीटा रिपोर्टर का रोल निभाने वाली प्रिया आहूजा का tapu sena से कुछ ज़्यादा ही लगाव है और लगभग पूरी tapu sena वहां पहुंची भी थी। पुरानी सोनू भी इस शादी में अजीबोगरीब रूप में नजर आई थी, लेकिन टप्पू का कोई अता पता नहीं था। बेहद खुश दिखी प्रिया। बता दें कि प्रिया आहूजा और मालव राजदा ने शनिवार यानी 20 नवंबर को अपनी शादी की 10वीं सालगिरह मनाई। इस मौके पर उन्होंने एक बार फिर शादी की ओर से हर रस्म को निभाया। प्रिया आहूजा ने अपनी शादी की कई सारी फोटोज Instagram पर शेयर की हैं। फोटोज शेयर कर लिखा, परियों की कहानी आखिरकार सच हो गई। शादी में प्रिया का 2 साल का बेटा भी शामिल हुआ था, जो बेहद खुश नजर आ रहा था। शादी में प्रिया आहूजा ने हल्का गुलाबी रंग का लहंगा पहना था। बड़ा सा मांग टीका, झुमके और हैवी नेकलेस में वे बेहद ही खूबसूरत और खुश नजर आ रही। बता दें कि प्रिया और मालव की एक दूसरे से दोस्ती शो के सेट पर हुई थी और फिर प्यार परवान चढ़ा। दोनों ने 19 नवंबर 2011 में शादी की थी। शादी के 8 साल बाद 27 नवंबर 2019 को प्रिया मां बनी थी और उन्होंने बेटे को जन्म दिया। मालव हैं शो के डायरेक्टर। प्रिया आहूजा राजदा के पति मालव राजदा गुजराती डायरेक्टर हैं और वो तारक मेहता उल्टा चश्मा के साथ भी चीफ डायरेक्टर के रूप में जुड़े हुए हैं। शादी की रस्मों के बाद प्रिया आहूजा और मालव राजदा ने शादी में पहुंचे मेहमानों के साथ पोज दिए। सो गाइस, क्या कहना है आपको प्रिया आहूजा और मालव राजदा के लिए? प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.